हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 प्राचीन और मध्ययुगीन समाज के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम आज यूनिट फोर और यूनिट फाइव के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, इस यूनिट के अंदर में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से लेसन्स हमें पढ़ने हैं, साथ-साथ में इन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स इन लेसन्स में बनते हैं, क्वेश्चंस क्या हैं, क्वेश्चन के पूछे जाने का पैटर्न क्या है Exam के अंदर में, और इनके आंसर हम कैसे लिख सकते हैं। इन चीज़ों पे हम बेसिस बात करने वाले हैं। वीडियो शॉर्ट में होने वाली है, इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के Exam के प्रोस्पेक्टिव से। कल आप सभी स्टूडेंट का Exam भी है, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक सजेशन है कि अगर आप MA History MHI-01 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो अपने Exam के लिए, तो The e nub पर दो वीडियो डली हुई हैं। पहला वीडियो है लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर का। अगर आप इस वीडियो को देखते हो तो ऑलमोस्ट आपका 95% का जो syllabus है वो कवर हो जाएगा। उसके अंदर में लास्ट पाँच साल के क्वेश्चन पेपर को कराया गया है। एक दूसरा वीडियो हैगा आपका जिसके अंदर में all important topics of your book, ठीक है, आपके बुक का जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको करवाया गया है। उसके अंदर में दस साल के क्वेश्चन पेपर को रिसर्च करके, ठीक है, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बनते हैं, जो रिपीट क्वेश्चंस हुए हैं, उनको उठाकर उनके बेसिस पे सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को उस वीडियो के अंदर में डाला गया है। तो अगर आप इन दोनों वीडियो को देखते हो तो आपका ऑलमोस्ट syllabus 95% कवर हो जाएगा। इस वीडियो की मदद से जो भी आप देख रहे हो, इससे आपको बस एक आइडिया मिलेगा कि इस लेसन के अंदर में ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके अंदर में हम इस तरह से आंसर लिख सकते हैं। थोड़ा सा शॉर्ट वीडियो है जिसमें आपको सिर्फ एक आइडिया मिल सकता है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो सकता है, पर बाकी चीज़ों के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इन वीडियो को देखें। डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक, लिंक मिलेगी, आप वहां से जाकर डायरेक्टली देख सकते हैं। चलिए आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। दो यूनिट करना हमें, यूनिट चार और यूनिट पाँच। यूनिट चार के अंदर में हमें पढ़ना है अन्य सामाजिक संरचनाएं, कि किस किस तरह के दूसरे सामाजिक संरचनाएं हुए थे और उनके सांस्कृतिक विशेषताएं किस तरह की थी, उनके बारे में हम बात करेंगे। देखो, अन्य सामाजिक संरचनाओं से पहले हमने बात किया संस्थागत संरचनाओं के बारे में, जो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू जो संरचनाएं बन रही थी उनके बारे में बात किया। अब हम सामाजिक संरचनाओं के बारे में बात कर रहे हैं। तो इसके अंदर में हमारा पहला चैप्टर जो आता है लैटिन अमेरिका का आता है। लैटिन अमेरिका की बात करें तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। पहला क्वेश्चन आता है माया सभ्यता से, ठीक है, कि माया सभ्यता है क्या, ठीक है। तो माया सभ्यता है क्या, तो एक तरह से विकसित सभ्यता थी, नगरीय व्यवस्था इनकी बहुत ज़्यादा विकसित मानी जाती है, ठीक है। जैसे मान लो नगर के बीच में, ठीक है, एक तरह से केंद्र था, चारों तरफ से उस केंद्र के चारों तरफ से जो अधिकारी वर्ग होते थे उनके रहने के लिए व्यवस्था की जाती थी। तो एक तरह से विकसित सभ्यता था माया सभ्यता, उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनता है। यहाँ पे क्वेश्चन माया सभ्यता का अगर पूछा जा रहा है तो कई बार पूछा जाता है कि माया सभ्यता का उदय किस प्रकार से हुआ या माया सभ्यता है क्या, या फिर पूछा जाता है कि माया सभ्यता की विशेषता क्या है, ठीक है। और विशेषता के साथ साथ में पूछ लिया जाता है कई बार उसका विस्तार किस प्रकार से हुआ। तो ये क्वेश्चन रहता है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माया सभ्यता का बनता है। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन बनता है इंका वासियों का, ठीक है, कि इंका वासी किस प्रकार के थे, ठीक है, इनका सभ्यता क्या है, इनका वासी होता है, कई बार इनका सभ्यता होता है, या फिर इनका का आर्थिक जीवन होता है कि किस प्रकार से वो रहते थे, ठीक है, वो पूरा यहाँ पर बताना है। तो दो अलग अलग सभ्यताओं के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, ठीक है। पहला तो माया सभ्यता, दूसरा इंका सभ्यता, तीसरा एक और सभ्यता आता है एग्जैक्ट सभ्यता करके, ठीक है, एजेक्ट सभ्यता करके आता है, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक वो भी रहता है। तो इन तीनों टॉपिक्स को आपको पढ़ना है, जिसके बेसिस पे यहाँ पे इस वाले चैप्टर के अंदर में क्वेश्चन बनता है। एजटेक सभ्यता की अगर मैं बात करूँ तो एजटेक सभ्यता की शुरुआत ऑलमोस्ट चौदहवीं शताब्दी के अंदर में होती है, जहाँ पे उसका बहुत ज़्यादा विस्तार होता है, ठीक है। माया सभ्यता, इंका सभ्यता और एजटेक सभ्यता, ये तीनों लैटिन अमेरिका के चैप्टर के अंदर में आते हैं। थोड़ा थोड़ा आप उस पर ध्यान दोगे तो तीनों के अंदर में ना ऑलमोस्ट चीज़ें जो हैं, स्टोरी जो बनता है सेम ही बनता है, बस आपको थोड़ा सा बेसिक चीज़ें पढ़ना है जिससे आप थोड़ा सा आप कर सको Exam के अंदर में, क्योंकि लास्ट डे है, उतना में हमारे पास टाइम नहीं होता कि हम अच्छे से प्रिपेयर कर सके, तो उतना थोड़ा सा आइडिया रहेगा, कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, तो आप उसको बनाकर लिख सकते हो, नंबर ऑलमोस्ट मिल जाते हैं, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ूँ मैं, पंद्रहवां चैप्टर जो हमें पढ़ना है अफ्रीका के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि अफ्रीका का पश्चिमी और दक्षिणी, ठीक है, चाहे पश्चिमी अफ्रीका हो चाहे दक्षिण अफ्रीका हो, वहाँ का व्यापार किस प्रकार का था, अर्थव्यवस्था किस तरह से विकसित हुई, उन उसको लेकर क्वेश्चन आ जाता है। पश्चिम अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका का व्यापार और अर्थव्यवस्था को लेकर क्वेश्चन आता है। कई बार अलग अलग पूछा जाता है कि पश्चिम अफ्रीका का व्यापार को बताइए, या फिर उसकी अर्थव्यवस्था को बताइए, या फिर दक्षिण अफ्रीका के व्यापार या अर्थव्यवस्था को बताइए। इस तरह से इसमें क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों, ठीक है। तो नॉर्मली व्यापार का स्वरूप किस प्रकार से रहा अफ्रीका के अंदर में, ये क्वेश्चन सिंपल सा आपको चैप्टर बुक खोलो, पहले दूसरे पेज पे ही दिख जाता है, ठीक है, तो वहाँ पे आप देख सकते हो और अच्छे से इसका आंसर कर सकते हो। तीसरा इसमें जो चैप्टर हमें पढ़ना है खाना बदोश साम्राज्य को लेकर है। इसके अंदर में नॉर्मली खाना बदोश साम्राज्य किस प्रकार के साम्राज्य था, ठीक है। खाना बदोश होता है क्या, जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं, खाना बदोशी साम्राज्य, ठीक है। तो आपने मंगोल साम्राज्य के बारे में सुना होगा, चंगेज़ खां के बारे में सुना होगा। चंगेज़ खां भी खाना बदोशी साम्राज्य से ही आता था, बिलोंग करता था। तो समझ सकते हो कि कितना बड़ा साम्राज्य उसने स्थापित किया। तो यहाँ पे हम खाना बदोशी साम्राज्य की बात करें, खाना बदोशी साम्राज्य के अंदर में हम देखते हैं कि ये आपस में लड़ते थे, ठीक है। इनका धीरे धीरे विस्तार होने लगा, जो ज़्यादा पावरफुल ग्रुप होता था वो लीडर के तौर पे उभरता था, ठीक है। धीरे धीरे विस्तार करने के लिए क्या होता था, दूसरे पे हमला करते थे, चोरी करते थे, लूटपाट करते थे, इस तरह की कई तरह की घटनाएं होती थी, ठीक है। वही स्वरूप ना जिस तरह का मैं भी बता रहा हूँ आपको खाना बदोश साम्राज्य का, यही स्वरूप मंगोलियाओं के अंदर में भी देखने के लिए मिला, जिसके बाद चंगेज़ खान ने पूरा चंग मंगोल का निर्माण किया, ठीक है। तो इस तरह से ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये वाला यूनिट के अंदर में यही तीन चैप्टर हैं और इंपॉर्टेंट जो थे मैं आपको बता चुका हूँ। नॉर्मली आपको जो चौदहवां चैप्टर है लैटिन अमेरिका का, इसके ऊपर में थोड़ा सा फोकस करना, तीनों सभ्यताओं के बारे में पढ़ना, इस वाले यूनिट के अंदर में ये इंपॉर्टेंट रहता है। अब हम यूनिट पाँच के बारे में बात करें कि यूनिट फिफ्थ में हमें क्या पढ़ना है, तो यूनिट फिफ्थ के अंदर में हम बात कर रहे हैं धर्म, राज्य और समाज के बारे में कि धर्म किस प्रकार से है, राज्य क्या है और समाज क्या है। तो यहाँ पे नए नए धर्म उदय होंगे, ठीक है, उनके बारे में हम बात करेंगे। पहला हमारा सत्रहवां चैप्टर आता है परिवर्तित रोमन साम्राज्य। रोमन साम्राज्य में किस तरह से नया उदय हुआ, पहले रोमन साम्राज्य आपने देखा, ठीक है, जहाँ पे दास प्रथा सब चीज़ें चल रही थी। अब नया रोमन साम्राज्य की बात करें तो तीसरी शताब्दी के अंदर में रोमन साम्राज्य का विस्तार शुरू हो जाता है दोबारा से, ठीक है। तो किस प्रकार से रोमन साम्राज्य का विस्तार हुआ, यहाँ पे ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो रोमन साम्राज्य का विस्तार किस प्रकार से हुआ दोबारा, ये। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि निम्न वर्ग तथा दासों की स्थिति किस प्रकार की थी, ठीक है। निम्न वर्ग जो सबसे निचले तबके के लोग थे वो, और दास किस तरह से रहते थे, तो इन दोनों को कंपैरिजन करते हुए यहाँ पे एक क्वेश्चन बन जाता है। तो इस वाले क्वेश्चन को आप जरूर पढ़िएगा क्योंकि लास्ट ईयर ये आया हुआ था। निम्न वर्ग क्या होता है कि जो मजदूरी वजदूरी कर रहे हैं वो रह रहे हैं, दास जैसे उनके पास खुद के अधिकार नहीं है, ठीक है, वो उनके अंडर में काम कर रहे हैं, ठीक है। दास प्रथा मतलब उनके बाप भी दास थे या किसी कारण से वो दास बन गए या उनको खरीदा बेचा जा रहा है। निम्न वर्ग को खरीदा बेचने जैसा अधिकार नहीं होता था, पर दासों को खरीदने बेचने जैसा अधिकार होता था, ठीक है। दास के पास अपने अधिकार नहीं होते थे, वो अपने बच्चे पैदा नहीं कर सकते थे, शादी वादी भी करते थे तो वो बच्चे भी उनके गुलाम बनेंगे, तो इस तरह की पूरी प्रथा चलती थी। पर निम्नों के साथ में ऐसा नहीं था, सिर्फ वो समाज से सबसे छोटे तबके के से बिलोंग करते थे, ठीक है, तो इसे निम्न वर्ग के तौर पर जाना गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये रहता है। साथ साथ में यहाँ पे रोमन साम्राज्य के अंदर में ही एक क्वेश्चन बन जाता है, ईसाई धर्म का प्रसार, किस प्रकार से ईसाई धर्म का फैलाव पूरा रोमन साम्राज्य के अंदर में हुआ, किस तरह से शासकों के अंदर में डर बना ईसाई धर्म का, ठीक है। तो वो सारा कुछ कि ईसाई धर्म का किस तरह से प्रसार प्रचार हुआ, वहाँ पे एक क्वेश्चन इसका बन के आता है। तो नॉर्मली अगर इस वाले चैप्टर के अंदर मैं बात करूँ, मुझसे पूछो कि रियल लिटरली हमें पढ़ना क्या चाहिए, तो मैं आपको निम्न वर्ग और दासों की स्थिति के बारे में पढ़ने के लिए ज़्यादा सलाह दूंगा कि वो टॉपिक इंपॉर्टेंट लगता है। अठारह चैप्टर की बात करूँ, अठारहवें चैप्टर के अंदर में अरब साम्राज्य की बात करते हैं, तो अरब साम्राज्य के अंदर में सबसे बड़ा क्वेश्चन बनकर आता है इस्लाम का उदय, ठीक है। इस्लाम का उदय किस प्रकार से हुआ, ठीक है, किस प्रकार से मोहम्मद पैगंबर ने, ठीक है, मक्का मदीना का निर्माण किया, किस तरह से उनका आधिपत्य चला, ठीक है। तो ये पूरा इस्लाम के उदय वाले चैप्टर के अंदर में कवर होगा आपका, इस्लाम का उदय कैसे हुआ, कब हुआ, ठीक है, ये सब कुछ यहाँ पर आपको पढ़ना होगा, बताना पड़ेगा, ठीक है। वीडियो ऑफ द क्वेश्चन भी आप सबसे मैं पूछना चाहूँगा कि अगर आपको पता है कि इस्लाम का उदय कब हुआ तो कमेंट करके बताइए, ठीक है। और जो मोहम्मद पैगंबर थे उनकी मृत्यु कब हुई, ठीक है, अगर ये भी पता है आपको तो कमेंट करके बताइए, दोनों का आंसर दीजिए, देखते हैं कितने लोगों को पता है। क्योंकि अगर आप Exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो ऑलमोस्ट ये वाला चैप्टर पढ़ा ही होगा, पढ़ा होगा तो आपको इसका आंसर पता ही होगा, ठीक है। चलिए बताते हैं, देखते हैं कितने लोगों को आंसर पता है। लास्ट चैप्टर यहाँ पे मैं बात करूँ यूनिट फिफ्थ के अंदर में, तो हम बात कर रहे हैं चीन के बारे में। तो चीन के अंदर में जो सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है धर्म को लेकर आता है कि चीन के अंदर में धर्म विस्तार किस प्रकार से हुआ। तो आपको पता होगा चीन सबसे बड़ा बौद्ध धर्म को अपने आप को केंद्र मानता है कि बौद्ध धर्म का सबसे बड़ा विस्तार चीन के अंदर में हुआ। तो किस तरह से विस्तार हो रहा था उसको लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है। दूसरा यहाँ पे बनता है क्वेश्चन, चीनी समाज के अंदर में किसानों को किस तरह से दर्जा मिल रहा था, किस तरह से उसे चीनी समाज के अंदर में रखा जाता था किसानों के प्रति, ठीक है। तो वहाँ पे किसानों को लेकर चीनी समाज को क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये दोनों यूनिट खत्म होते हैं। अब यूनिट हमारा तीन यूनिट और बचते हैं।
यूनिट सिक्स सेवन एट नाइन, चार यूनिट बचते हैं, तो चार यूनिट को मैं थोड़ा देर में ट्राई करता हूँ कि और वीडियो डालकर ख़त्म करता हूँ। तो फटाफट आप इस वीडियो को देखिए, अगर आपको अच्छा लग रहा है, वीडियो समझ में आ रहा है तो आगे के लिए कमेंट कीजिए, मैं अगले की यूनिट का वीडियो बनाकर आपके लिए डालता हूँ फटाफट। और कल Exam है तो सभी स्टूडेंट्स को ऑल द बेस्ट, ठीक है। जे जैसा भी जा रहा है जाने दीजिए Exam, ठीक है, जितना भी प्रिपेयर किया है कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर किसी का ख़राब भी जा रहा है कोई दिक्कत वाली घबराने वाली बात नहीं है, आप आगे की तैयारी कीजिए। अभी सोचिए मत कि यार मैंने पढ़ा नहीं, कम जा रहा है, ख़राब जा रहा है, अच्छा जा रहा है, उसको भूल जाइए, आगे के लिए अपनी सोचिए, आगे की तैयारी कीजिए। अब जो पीछे बीते वाले पे सोचकर फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो आप सभी को all the best, bye bye, take care, all the best.